Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग hospital and clinical pharmacy का चैप्टर नंबर थर्ड का लेक्चर नंबर फोर, ठीक है ना, जहां पे हम लोग supplychainandiventorycontrol की बातें कर रहे थे, जहां पे आज कुछ टॉपिक पढ़ने वाले हैं हम लोग expiry drug removal. जो एक्सपायरी ड्रग होते हैं उनका रिमूव करना, हटाना, उनको कैसे हैंडल करेंगे, कैसे डिस्पोज करेंगे, ठीक है, और disposalofnarcoticsandcytotoxicdrugs। बहुत सिंपल सा टॉपिक है ये, बहुत टफ टॉपिक नहीं है, तो जानते हो उसके बारे में, सारी बातें जानते हो, बस हमको एक बार क्या है इसको पढ़ लेना है कि इसके अंदर ये सब चीजें भी हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं, आते हैं। एक्सपायरी ड्रग क्या होता है? Pharmaceutical product that are not fit for use, जो हमारे यूज के लिए फिट नहीं है, and should be considered as pharmaceutical waste and should be removed. These include, कह रहा है बहुत सारा प्रोडक्ट ऐसा है जो हमारे, अ, यूज करने के लिए फिट नहीं है और इनको कंसीडर्ड नहीं, अ, एंड शुड बी कंसीडर्ड, और इनको कंसीडर किया जाना चाहिए एज अ फार्मास्यूटिकल वेस्ट, हमारे यूज करने के लिए फिट नहीं है और ये फार्मास्यूटिकल वेस्ट होते हैं, शुड बी रिमूव्ड, इनका रिमूव होना यानी कि जो हमारा मेन दवाइयों का स्टॉक है वहां से हमको इनको हटा देना है, ठीक है। कौन कौन सी दवाएं आ जाती हैं इनके अंदर? ऑल एक्सपायर्ड फार्मास्यूटिकल, जिनकी एक्सपायरी डेट निकल गई वो सब तो आएंगे ही आएंगे। उसके बाद कौन है? ऑल अनसील्ड एक्सपायर्ड और अनएक्सपायर्ड सिरप और आई ड्रॉप, ठीक है। देखो एक तो हो गया एक्सपायर्ड, यहां पर एक्सपायर्ड का क्या मतलब है, फिर यहां पे अनसील्ड बोल दिया। एक्सपायर्ड मतलब हम लोग कोई चीज यूज कर रहे हैं, कोई पत्ता था हमारे पास या कोई सिरप था, है ना, कोई पत्ता था हमारे पास या कोई सिरप था और वो हम लोग यूज कर रहे थे, और यूज करते करते मान लो हम लोग कुछ ही गोलियां खा पाए इसकी आधी, और तब तक वो क्या हो गया, एक्सपायर हो गई, या सिरप हम आधा पी पाए तब तक वो एक्सपायर हो गया, वो उसको हटाना है। अनसील्ड एक्सपायर्ड और अनएक्सपायर्ड सिरप और, अ, आई ड्रॉप, ठीक है ना। तो कह रहा है जो अनसील्ड है, जो जिसकी सील टूट चुकी है ना, मान लो सिरप तुम मार्केट से लेने जाओगे तो खुला वो सिरप खरीदोगे क्या? नहीं, है ना। कोई टैबलेट है जो कि उसके अंदर बंद होनी चाहिए, खुली हुई टैबलेट मतलब पत्ते के अंदर होनी चाहिए, वो खोल के कोई तो तुम्हें देगा तो वो तो तुम नहीं लोगे। यानी कि जो अनसील हो गई है, जिसकी सील टूट चुकी है, ऐसे सिरप्स या आई ड्रॉप या दवाइयां हमको नहीं लेनी है, वो वेस्ट कैटेगरी में जाएंगे। All cold chain damage, cold chain damage का क्या मतलब होता है? ऐसी दवाइयां जिनको कि कहां रखा जाता है, जिनको ठंडे में रखना है, किसमें रखना है? ठंडी जगहों में। जैसे कि कौन कौन है? इंसुलिन है, पॉलीपेप्टाइड्स, हार्मोन्स हैं और कुछ वैक्सीन्स हैं। अगर उनको उतना टेम्परेचर में ना रखा जाए तो वो खराब हो जाती हैं। तो इसीलिए कह रहा है all cold chain damaged unexpired. ये अनएक्सपायर्ड है, ऐसा नहीं कि एक्सपायर, एक्सपायर नहीं हुए, लेकिन ठंडी जगहों पे नहीं रखे गए थे जो कि इनको रखना चाहिए था, ठीक है। Pharmaceuticals that were not stored in cold chain.
ठीक है, जो कोल्ड चेन की वजह से डैमेज हो गए बट अनएक्सपायर्ड है। एक हो गए एक्सपायर्ड, एक हो गया जो अनसील्ड है, एक हो गया जो ठंडी जगहों पर रखने चाहिए थे बट ठंडी जगहों पर किसी वजह से हम नहीं रख पाए हैं, ठीक है ना। तो ये सब कैटेगरी किसमें आ जाती है, फार्मास्यूटिकल वेस्ट में आ जाती है। इन सब दवाइयों को हमें टाइम पर हटा देना है, रिमूव कर देना है और डिस्पोज कर देना है। अब हैंडलिंग में क्या देखना है हमें, क्वेश्चन आएगा how will you handle the expired drug. तो सिंपल तरीका है, expired drug should be properly handled in order to, कैसे हैंडल किया जाए, किस तरीके से उनको निकाल करके हमें ठिकाना लगाना है। तो should be properly handled in order to reduce the damage to the health and pollute the environment by harmful drug. हमें उन्हें प्रॉपरली हैंडल करना है जिससे कि उन हार्मफुल दवाई, वो जो दवाइयाँ हैं उनका हेल्थ पर कोई अफेक्ट ना पड़े दूसरे लोगों की और एनवायरमेंट हमारा पॉल्यूट ना हो। बात समझ में आ रही है? कुछ स्टेप हमको फॉलो करने हैं इसको हैंडलिंग करते वक्त। Following step should be followed. The expired drug और damage drug must be separated from the usable drug. सबसे पहले तो हमें एक्सपायर्ड ड्रग को अलग कर लेना है हमारी यूजेबल ड्रग से जो हम यूज कर रहे हैं। A proper register must be prepared to note that drug which can not be used further. फिर इनका हमको एक प्रॉपर रजिस्टर मेंटेन करना है कि ये सारी दवाइयां सारी क्या हो चुकी हैं, एक्सपायर हो चुकी हैं और इनको अब हमें इस्तेमाल नहीं करना है। This drug must be kept in separate box marking out of use. देखा होगा तुम लोगों ने मेडिकल स्टोर वगैरह में रहता है, एक छोटा डब्बा रहेगा, उसके ऊपर एक्सपायर्ड ड्रग लिख देते हैं या आउट ऑफ यूज लिख देते हैं और वो सारी दवाइयां ला करके उसके अंदर पटक देते हैं हम लोग। The reason for expiry must be specified in the register. उस रजिस्टर में एक्सपायरी का रीजन भी लिखना पड़ता है क्योंकि वहां पे दिखाना पड़ता है कि बिकी नहीं है, क्या कोई और रीजन हो गया, ठीक है। The expired drug must be destroyed as recommended by the local waste management. जो उस शहर का लोकल वेस्ट मैनेजमेंट होगा उसके अकॉर्डिंग हमें क्या करना है, उसको डिस्ट्रॉय करना है, डिस्पोज करना है। तो ये हैंडलिंग के लिए पांच तरीके सिंपल हो गए। अलग करेंगे, रजिस्टर बनाएंगे, एक अलग बॉक्स में डाल देंगे, उसके आगे उसका रीजन लिखेंगे और प्रॉपर तरीके से उसको डिस्पोज कर देंगे। नाउ एक्सपायरी ड्रग डिस्पोजल, आठ नौ तरीके हैं डिस्पोज करने के, लेकिन किस ड्रग को कैसे डिस्पोज करेंगे ये हमें समझना है। The following <coughs> are the recommended guidelines of the safe disposal of the expired drug. ये कुछ गाइडलाइन है, कौन कौन सी है। सबसे पहले कोशिश करेंगे रिटर्न टू द डोनर और मैन्युफैक्चरर। कोशिश करेंगे अगर किसी ने दवाइयां डोनेट करी हैं या कहीं मैन्युफैक्चरर से आई है तो हम वो दवाइयां उसको वापस लौटा दें, ठीक है ना। वेर एवर प्रैक्टिकल, जहां कहीं पे भी प्रैक्टिकल हो, संभव हो, the possibility of returning usable drugs, unusable drug, sorry, जो अनयूजेबल ड्रग हो गया है, for safe disposal by the manufacturer should be explored. क्योंकि जो मैन्युफैक्चरर होते हैं ना, कंपनियां होती हैं, उनके पास प्रॉपर तरीके होते हैं डिस्पोज करने के। हम लोग के पास प्रॉपर तरीके नहीं है कि हम कैसे उसको डिस्पोज करेंगे, तो कोशिश करनी कि हम उनको वापस लौटा दें। Should be explored particularly drug which present Disposal problem such as antineoplastics, और खास करके उन ड्रग्स को तो पक्का लौटाएँ जहाँ पर, अ, कुछ ड्रग्स ऐसी हैं जिनको प्रॉपर डिस्पोज करने में दिक्कत आती है और वो डिस्पोज करने के तरीके मैन्युफैक्चरर के पास होते हैं, क्योंकि तो बना ही रहे हैं, उनके पास कई बार लॉट खराब होता है, कई बार कोई चीज़ खराब हो जाती है, तो प्रॉपर तरीके से वो लोग ड्रग को क्या करते हैं, डिस्पोज करते हैं। क्लियर है? तो पहला पॉइंट रिटर्न करेंगे हम लोग। नाउ सेकंड पॉइंट लैंडफिल, इसको काफी हद तक हम लोग जानते हैं। लैंडफिल में क्या है, to landfill means to place waste directly into land disposal site. जो लैंड डिस्पोजल साइट है डायरेक्टली वहाँ पे जाके हमने फेंक दी विदाउट प्रायर ट्रीटमेंट और प्रिपरेशन। बहुत सी दवाइयाँ होती है हम जाके सीधा कूड़े और करकट में फेंक देते हैं, है ना। Landfill is the oldest and the most widely practised method of disposing of solid waste. The following types are recognised. कह रहा है लैंडफिल जो है सबसे पुराना और वाइडली एक्सेप्ट प्रैक्टिस, मतलब कूड़े में फेंक दो। सीधा तरीका क्या बोलता है, आप कूड़े में डाल दीजिए, कूड़े से वहाँ से उठ के कहीं चली जाएँगी दवाइयाँ, ठीक है। अब कई तरीके के लैंडफिल हैं हमारे पास। एक है open uncontrolled non engineered dump, जहाँ पे हमने कुछ किया नहीं है, खुला था जाके फेंक दी दवाइयाँ। अनट्रीटेड, किसी तरह से ट्रीटमेंट नहीं दिया दवाइयों को। Waste discharge into an uncontrolled non engineered open dump. Non engineered का मतलब हो गया हमने किसी तरह का कोई खास इक्विपमेंट या कोई खास चीज नहीं करी है जिससे कि दवाइयों को प्रॉपर डिस्पोज किया जा, जा सके, ठीक है ना। अभी इंजीनियर्ड वाला भी समझेंगे। अनट्रीटेड, हमने किसी तरीके की दवाई को ट्रीट नहीं किया, पत्ता था दवाइयां सीधी फेंक दी हमने, ठीक है ना। Waste discharge into uncontrolled non engineered open dump, जो खुला हुआ कूड़ा करकट था वहाँ फेंक दिया। Does not protect the local environment and should not be used. ये जो होता है लोकल एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट नहीं करता है। कौन? ये जो दवाइयां होती हैं इस तरह से हम लोग इस तरह से डिस्चार्ज करते हैं, यानी कि इस तरह से दवाइयों को फेंकते हैं, तो इससे हमारा लोकल एनवायरनमेंट प्रोटेक्ट नहीं होता है और शुड नॉट बी यूज करना, इसको हम इस तरह यूज नहीं करना चाहिए। They should preferably be discharge after immobilization by encapsulation और इनर्टाइजेशन। अब ये तीन शब्द आ गए हैं, इमोबिलाइजेशन बाय इनकैप्सुलेशन और इनर्टाइजेशन। इसका हम पढ़ेंगे अभी आगे, पूरा डिटेल में आएगा। एक्चुअली इसमें कहना क्या चाह रहा है, इमोबिलाइजेशन में हम लोग दवाइयों को ना एक खास प्रोसेस करके जमा देते हैं कंक्रीट के अंदर, पत्थर के अंदर, वहाँ से दवाइयाँ निकल नहीं सकती हैं, तो इमोबिलाइजेशन हो जाएगा। फिर उसे किसी कैप्सूल में या किसी तरीके से उसे हम इनर्ट कर देंगे, रिएक्शन वगैरह करा करू के, ठीक है ना। तो कह रहा है कायदे में हमें उन्हें डिस्चार्ज करने से पहले इमोबिलाइजेशन बाय इनकैप्सुलेशन और इनर्टाइजेशन, उसे इमोबिलाइज कर देना चाहिए। कैसे करेंगे वो आगे तरीके आएँगे अभी। फिर कह रहा है इंजीनियर्ड लैंडफिल। अब इंजीनियर्ड यानी कि हमने यहाँ पर कुछ खास साधन, कुछ खास तरीके अपनाए हैं दवाइयों को लैंड पर डालने के लिए। An appropriate landfill consist of an evacuated pit. सबसे पहले गड्ढा खोदेंगे, Isolated from water courses, जो कि वाटर लेवल से दूर होना चाहिए और नदी नाल, नदी नहरों से दूर होना चाहिए, है ना। आइसोलेटेड अलग होना चाहिए फ्रॉम वाटर कोर्सेज, जो नदियाँ वगैरह हैं, झीलें वगैरह हैं, and above the water table, और वाटर टेबल से भी ऊपर हो, क्योंकि दवाइयाँ रिस्क करके पानी तक नहीं जानी चाहिए। Each day solid waste is compacted and covered with soil to maintain sanitary condition. Per day दवाइयाँ लाकर डंप करेंगे, उसके ऊपर लाकर मिट्टी डाल देंगे ताकि लेवल बना रहे और वो बाहर निकल के ना आए। The term safe sanitary landfill refer to such a site that is adequately situated, constructed and managed. तो जो टर्म बोलते हैं सेफ सैनिटरी लैंडफिल, वो इसी को कहा गया है जहाँ पर प्रॉपर है ना। The term safe sanitary landfill refer to, safe sanitary landfill किसको कहा गया है? Refer to such a site, ऐसी जगहों को कहा गया that is adequately situated, जो पर्याप्त और प्रॉपर तरीके से सिचुएटेड है, कंस्ट्रक्टेड है, बनी हुई है और मैनेज की जा रही है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? सेफ सैनिटरी लैंडफिल कहते हैं। तो यही होगी हमारी इंजीनियर्ड लैंडफिल। यहाँ पर हम लोग प्रॉपर तरीके से, साइंटिफिक तरीके से उसको दफन कर रहे हैं। खत्म कहानी, मन से बना के लिख दोगे आप, है ना, कि गड्ढा खोदा, दवाइयाँ डाली, फिर मिट्टी डाल दी, फिर अगले दिन की दवाइयाँ लाए, फिर मिट्टी डाल दी, लिख दिया अपना मन से बना करके, ठीक है। नाउ अब ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट आता है, वेस्ट इमोबिलाइजेशन और इनकैप्सुलेशन। ये क्या होता है वेस्ट इमोबिलाइजेशन और इनकैप्सुलेशन? यहाँ पर क्या है, इनकैप्सुलेशन का मतलब हो गया किसी चीज के अंदर पैक कर देना। इनकैप्सुलेशन का मतलब किसी चीज के अंदर पैक कर देना। इनकैप्सुलेशन इन्वॉल्व्स इमोबिलाइजिंग, इमोबिलाइजिंग मतलब मूव ना कर पाना। इनकैप्सुलेशन इन्वॉल्व, इनकैप्सुलेशन का मतलब है जिसमें immobilising the pharmaceutical in a solid block, एक सॉलिड ब्लॉक के अंदर, एक बक्से के अंदर हम दवाइयां डाल देंगे जहाँ से वो मूव नहीं कर पाएँगी, विद इन अ प्लास्टिक और स्टील ड्रम। और खासकर वो बॉक्स इसका बना होता है, जो ब्लॉक बता रहे हैं यहाँ पर, वो प्लास्टिक का या स्टील ड्रम का बना होता है। They are filled to 75% capacity with solid and semi solid pharmaceuticals. वो जो डब्बा होगा हमारे पास सपोज, ठीक है ना, जो ब्लॉक होगा उसको हम 75% तक भर देंगे फार्मास्यूटिकल्स तक। उसके बाद and the remaining space is filled by pouring in a medium such as cement और सीमेंट लाइम मिक्सचर। बाकी का जो 25% है उसके अंदर हम लोग क्या डालेंगे, कॉन्क-, अ, सीमेंट भर देंगे गीला करके, तो जमा देगा उसको, ठीक है ना। सीमेंट या लाइम मिक्सचर या प्लास्टिक फोम या बिट्यूमिनस सैंड, कुछ भी चीज ऐसी डाल देंगे। याद ना रहे तो इसका सारी लाइन हटा देना, केवल इतना ध्यान रखना, सच एज सीमेंट। जैसे उस डब्बे के अंदर सीमेंट जाएगा तो पूरा दबा देगा, अब वहाँ से फार्मास्यूटिकल्स बाहर नहीं निकल सकते हैं, ठीक है ना, और वो वहीं के वहीं दफन रहेंगे, ठीक है। इससे क्या है, एनवायरमेंट में हेल्थ हजार्ड्स नहीं होंगे। Okay, Once the drum are filled 75% capacity, the mixture of lime, cement and water in the proportion 15 ratio 15 ratio 5, ठीक है ना, ये प्रोपोर्शन लिया जाता है जिससे कि एक ठोस सॉलिड बन सके। By weight is added and the drum filled to the capacity, और उसे पूरा ऊपर तक भर दिया जाता है। Steel drum lid should be then be bent back and sealed. Steel drum होगा तो उसको वापस बेंड करके उसे सील कर दिया जाता है। Ideally by सीम और स्पॉट वेल्डिंग, है ना, सीम या स्पॉट वेल्डिंग, वेल्ड कर दिया जाएगा उसे। The seal drum should be placed at the base of the landfill and cover. जो लैंडफिल होता है उसके बेस पे जाकर के उसे कर देंगे और फिर ढक देंगे, तो वहाँ से दवाइयाँ बाहर निकलने का सवाल ही पैदा नहीं होता। बहुत अच्छा तरीका है ये, ठीक है। Land, with fresh municipal solid waste, ठीक है ना। तो जहाँ पर फ्रेश, uh, जो म्युनिसिपल सॉलिड वेस्ट होता है वहीं पर गड्ढा खोदेंगे और अंदर दबा देंगे और उसके ऊपर फिर म्युनिसिपल वेस्ट पड़ता रहता है अपना। ये लाइन एक्चुअली यहीं आनी चाहिए थी। Now encapsulation of anti neoplastic drugs requires a slightly different technique. जो एंटी नियोप्लास्टिक है, है ना, कैंसरस है, उनको थोड़ा सा अलग तरीका चाहिए होता है। The drug must be destroyed in a two chambered incinerator. यहां पर दो चैम्बर का बना हुआ एक इंसेनरेटर, भस्म करने वाला यंत्र, इंसेनरेटर होता है दो चैम्बर का, एक चैम्बर, चैम्बर नंबर दूसरा। इसके अंदर इतना तेज इलेक्ट्रिसिटी पास कराई जाती है कि वो ज-, जल करके दवा जो है भस्म हो जाती है। इंसेनरेटर, टू चैम्बर का इंसेनरेटर होता है ये, ठीक है। इंसेनरेटर मतलब जो भस्म कर दे, ऐसी चीज, ठीक है। तो कह रहा है एंटी नियोप्लास्टिक को हम एक खास तरीके से, एक खास डिफरेंट टेक्निक से हम लोग डिस्ट्रॉय करते हैं। यहां पर क्या होता है हमारे पास, टू चैम्बर इंसेनरेटर होता है which operates at a high temperature of at least 1200 degree centigrade, जो कि 1200 डिग्री सेंटीग्रेड तक ऑपरेट करता है इस टेम्परेचर पर, in the secondary chamber and is fitted with a gas cleaning equipment, है ना, क्योंकि आगे जब गैस निकलेगी तो यहां पर इक्विपमेंट लगा रहता है कि जब गैस निकले वो साफ हो जाए, ठीक है। An after burner, that is the secondary chamber, is important for the destruction of cytotoxic waste at is, as it is possible that antineoplastic solution could become aerosolized. अब देखो यहां पर क्या कह रहा है, साफ साफ यहां पर बात कर रहा है। Okay, and after burner, after burner मतलब is important, मतलब जब जला देंगे उसके बाद सेकेंडरी बर्नर है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यहां से cytotoxic waste as it is possible that antineoplastic solution could become, जो सॉल्यूशन होता है वो एरोस, एरोसोलाइज्ड हो जाए, मतलब कि हवा में <coughs> जैसे स्प्रे डालते हैं ना हम लोग, उसमें कन्वर्ट हो जाए। Following the initial combustion in the primary chamber, मतलब यहां पर जलने के बाद, पहले चैम्बर में जलने के बाद जब दूसरे चैम्बर में आएगा तो हो सकता है वो स्प्रे की फॉर्म में हवा के साथ मिल जाए, ठीक है। एज ए रिजल्ट, कोई जलेगा ना तो जल के भस्म बनता है। As a result without a higher temperature secondary chamber degraded antineoplastic material may be emitted from the chimney. अब क्या कह रहा है, एज ए रिजल्ट, इसका परिणाम क्या होगा, अगर without a higher temperature secondary chamber, अगर सेकेंडरी चैम्बर में हम लोग हायर टेम्परेचर नहीं देंगे तो जो ये एरोसोलाइज्ड हो गया है, हवा के अंदर इसके जो कण आ चुके हैं वो पूरी तरीके से भस्म नहीं होंगे, <coughs> ठीक है। Uh, without a higher temperature secondary cham-, uh, chamber degraded antineoplastic material may be emitted. जो यहां पर डिग्रेड हुआ है पहले चैम्बर में, टूट फूट हुई है जिसकी, वो मे बी एमिटेड, बाहर निकल सकता है फ्रॉम the chimney, ठीक है। इस चिमनी से क्या हो सकता है, बाहर निकल सकता है। The secondary Combustion chamber consequently ensures the such antineoplastic substances are fully incinerated. तो जो सेकेंडरी चैम्बर है, secondary combustion chamber consequently ensures, परिणाम स्वरूप सुनिश्चित करता है, सेकेंडरी चैम्बर ये सुनिश्चित करता है कि ऐसे एंटीनियोप्लास्टिक सब्सटेंस पूरी तरीके से जल जाएँ। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट समझे हिंदी में समझने के लिए, पहले में जलाते हैं, थोड़े बहुत उसके जो कण होते हैं वो <coughs> हवा में क्या होता है, घुल जाते हैं, सॉल्यूशन होता है तो हवा के अंदर उसके पानी के कण चले जाते हैं, तो एक स्प्रे जैसा बन जाता है। तो सेकेंडरी चैम्बर में इसका टेम्परेचर और ज्यादा हाई किया जाता है जिससे कि यहाँ पूरी तरीके से जल जाए और कुछ भी पार्टिकल यहाँ से बाहर ना आ पाए। That's it, पहला चैम्बर और दूसरा चैम्बर क्लियर है। तो एंटी नियोप्लास्टिक के लिए इंसिनरेटर हो गया, ध्यान रखेंगे वन मार्क्स क्वेश्चन में आ सकता है, और नॉर्मल अपना एक तरीका है इनकैप्सुलेशन वाला, ठीक है ना, इमोबिलाइजेशन इनकैप्सुलेशन, ठीक है। अच्छा, इनकैप्सुलेशन में क्या किया हमने, बंद करके एक ड्रम, ड्रम एक कैप्सूल की तरह बन गया और उसे दफन कर दिया। अब आगे एक और आने वाला अपने पास वेस्ट इमोबिलाइजेशन इनर्टाइजेशन है ना, यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, इनर्ट कर देंगे। कैसे इनर्ट कर रहे हैं समझते हैं। Inertization is a variant of encapsulation, encapsulation की ही एक वैरायटी है, and involves removing the packaging material, paper, cardboard and plastic from the pharmaceuticals. यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, खोल खोल के खोल खोल के दवाइयाँ सारी बाहर निकाल लेंगे, ठीक है ना। रिमूविंग द पैकेजिंग, पैकेज को रिमूव कर रहे हैं। Pills need to be removed from their blister packs, जो दवाइयाँ होंगी उसको अपने पैक्स, जो पिल्स है ना, गोलियाँ होती हैं, उनको ब्लिस्टर पैक से बाहर निकाल लेंगे। The pharmaceuticals are then ground and mix, ground मतलब पीस कर लेंगे और मिक्स कर लेंगे पानी से, सीमेंट से एंड लाइम से। अल्टीमेटली जो दवाई का सोल्यूशन है उसको सीमेंट में मिला करके जमा रहे हैं, सीधी सी बात यह है। Added to form a homogeneous paste, और क्या बन जाएगा, एक पेस्ट बन जाएगा। Worker protection in the form of protective clothing and mask is required as there may be a dust hazard. जो वर्कर्स होते हैं उनको खास तरह का कपड़ा पहनाया जाता है जिससे कि दवाइयों की जो भस होती है वो ना लगे। The paste is then transported in the liquid state, जो पेस्ट ऊपर बना है उसे लिक्विड स्टेट में कन्वर्ट करते हैं by concrete mixture truck to a landfill and decanted into the normal urban waste, ठीक है ना। फिर बाद में जाकर के वहाँ पे उसे हम लोग क्या कर देंगे, जला देंगे, जला सॉरी कर देंगे, जम जाता है फिर जाकर के वो। The paste then set as a solid mass और disperse within the municipal solid waste. तो जहाँ पर सॉलिड वेस्ट होता है वहाँ पर जाकर के वो धीरे से क्या हो जाएगा, जम जाएगा, क्योंकि उस जो पीसी हुई दवाइयाँ हैं उसके साथ हमने सीमेंट लाइम वगैरह मिला दिया है, वो क्या हो जाएँगी, जम जाएँगी सारी दवाइयाँ। अब जम जाएँगी तो वहाँ से बाहर निकलने का उनका सवाल ही पैदा नहीं होता है। तो अप्रोक्सीमेट रेशो ये चाहो तो याद रखना, अदरवाइज कोई जरूरत नहीं है, केवल पता होना चाहिए। इनर्टाइजेशन में हम लोग गोलियों को निकाल लेते हैं एक एक को, और इनकैप्सुलेशन में पूरे पूरे ऐसे डाल देते हैं ना, पूरे पूरे पत्ते पत्ते डाल देते हैं, पत्ते सिरप वगैरह जो भी रहते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पर इसका खास रेशो दिया गया कि फार्मास्यूटिकल वेस्ट 65% होता है, लाइम 15% लिया जाता है, सी-, आ, सीमेंट 15% होता है, वाटर 5% होता है। ठीक है, फिर सीवर, सीवर मतलब अपनी जो नाले वगैरह हैं, है ना, नाले और जो गटर वगैरह होता है। Some liquids pharmaceuticals example syrups and intravenous IV fluid can be diluted with water and flushed into the sewer in small quantities over a period of time without serious public health and environmental effect. तो कह रहा है, अ, कुछ फार्मास्यूटिकल ऐसे होते हैं जैसे कि सिरप वगैरह हैं या इंट्रावेनस फ्लूइड थे, उनको पहले डाइल्यूट करेंगे पानी मिला करके और फिर सीवर में डाल देंगे थोड़ा थोड़ा करके। उससे क्या है कि एकदम से सारे नहीं डालेंगे, धीरे धीरे एक फिक्स क्वांटिटी डाल, डालते रहेंगे, जिससे कि क्या है बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा क्या सीरियस हेल्थ हजार्ड नहीं होते ना एनवायरनमेंट को ना पब्लिक को। Burning in open container, pharmaceutical should not be destroyed by burning at low temperature in open container. एक तरीका लोग ये अपनाते हैं but this is not good, साफ साफ लिखा हुआ, कर सकते हैं हम लोग, ये तरीका है लेकिन नहीं करना चाहिए। Pharmaceutical should not be destroyed by burning at low temperature. Low temperature पर तो बर्न नहीं करना चाहिए कि लो टेम्परेचर पूरे जलते नहीं है तो हार्मफुल गैसेस उसमें से निकल सकती हैं। In open container as toxic pollutant may be release into the air. जो टॉक्सिक पॉल्यूटेंट होते हैं वो हवा में जाके मिल सकते हैं। Paper and cardboard packaging if they are not to be recycle may be burn. अगर जो पेपर और कार्डबोर्ड होता है उनके ऊपर का, अगर उनको रिसाइकल नहीं करना तो जला सकते हैं साथ में। Polyvinyl chloride plastic however must not be burn. और जो उनकी पीवीसी के अंदर कुछ दवाइयां होती हैं उनको नहीं जलाना चाहिए। तो ओवरऑल बात यहां पर यह है, बर्निंग एक प्रोसेस है, लेकिन सबसे पहली बात तो लो टेम्परेचर पे ना जलाएं और ओपन कंटेनर पे ना जलाएं तो, तो ठीक है, अदरवाइज दिक्कत है। मीडियम टेम्परेचर इंसिनरेशन है ना, बहुत हाई टेम्परेचर नहीं, बहुत लो नहीं, बीच का टेम्परेचर आ गया। बीच का टेम्परेचर कितना है 850, ऊपर हमने जो देखा था वो कितना था 1200 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है ना। तो कह रहा है in emergency situation the responsible authority may consider it acceptable to treat expired solid form pharmaceuticals using a two chambered incinerator. तो कह रहा है इमरजेंसी सिचुएशन में जो रिस्पॉन्सिबल अथॉरिटी होती है वो कंसीडर कर सकती है, एक्सेप्ट कर सकती है treat expired solid from pharmaceutical using a two chambered incinerator that operate at minimum temperature of 850 degree centigrade. यहाँ पे टू चैम्बर्ड है बट यहाँ टेम्परेचर कितना दे रहा है 850 का हो सकता है इसमें इमरजेंसी सिचुएशन में। वो क्या सिचुएशन होती है वो अभी हमें यहाँ पे नहीं आना है। With a combustion retention time of at least 2 second, कम से कम उसे 2 सेकंड के लिए तो जलना है। भस्म तो ऐसा होता है ना, बटन दबाया भस्म खत्म बाहर, ठीक है। तो यहाँ पे कम से कम कंबशन टाइम का कम से कम 2 सेकंड के लिए तो जलाना है उसे इन द सेकंड चैम्बर। और ये, आ, 2 सेकंड का टाइम कम से कम उसे सेकंड चैम्बर में बिताना है, 850 डिग्री का जब टेम्परेचर दे रहे हो उसको, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है। जब 850 डिग्री सेंटीग्रेड में जलाओगे तो कम से कम 2 सेकंड के लिए उसको उस चैम्बर में रखना है। आगे आते हैं। It is recommended that pharmaceutical waste be diluted with large quantities of municipal waste approximately 1 in 1000। ये रिकमेंड किया जाता है कि उसे म्युनिसिपल वेस्ट से डाइल्यूट कर दिया जाए जिससे कि उसका जो इफेक्ट है बहुत ही ज़्यादा कम हो जाए, ठीक है। ये लाइन नॉट सो इंपॉर्टेंट, छोड़ सकते हैं इसको, ठीक है। ये लाइन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अपनी। आगे चलें, Now noble high temperature सबसे best. At 2000 degree centigrade all organic waste component are effectively disintegrated, टूट जाते हैं, है ना, डिसइंटीग्रेटेड इफेक्टिवली, एकदम कायदे से टूट जाएँगे इस टेम्परेचर पर जो ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं। Incinerators conforming to these regulations may be used for the disposal of halo, uh, halogenated compounds, ठीक है ना। Uh, कौन कौन से, uh, कंपाउंड्स इस, uh, इस टेम्परेचर पर बर्न किए जाते हैं? Halogenated compounds, x-ray contrast media and povidone iodine, ठीक है ना। Lower temperature incinerator should not be used. इनके केस में जो हमने एग्जांपल लिए हैं, इनके केस में हमें लोअर टेम्परेचर इंसिनरेटर को यूज नहीं करना है, ठीक है। तो इंसिनरेटर ही आ गया एक तरह से, वो भी इंसिनरेटर था, ये भी है, ये हाई टेम्परेचर वाला है। हाई टेम्परेचर में कुछ खास एग्जाम्पल दिए हैं। नाउ केमिकल डिकम्पोजिशन कह रहा है if an appropriate incinerator is not available, अगर भस्म करने वाली मशीन मौजूद नहीं है, the option of chemical decomposition can be used, है ना, इसी के साथ ही है ये, can be used in accordance with the manufacturers recommendations followed by landfill, ठीक है ना। तो कह रहा है अगर प्रॉपर इंसिनरेटर अवेलेबल नहीं है तो हम लोग उसको डिस्पोज करेंगे, लेकिन मैन्युफैक्चरर्स के रिकमेंडेशंस पे किस तरह से उन्होंने रिकमेंड किया हुआ है, फॉलोड बाय लैंडफिल, और उसके बाद उसको हम जाके जमीन में दफना देंगे। This method is not recommended unless chemical expertise is readily available. ये वाला तरीका जो पढ़ने जा रहे हैं तब तक हम नहीं अपनाएँगे जब तक कि केमिकल एक्सपर्टीज, जब तक कि वहाँ पर वो लोग ना मौजूद हो जिनको उसकी पूरी नॉलेज हो, क्योंकि ये केमिकल डिकम्पोजिशन है। अब क्या हो रहा है, chemical inactivation is tedious and time consuming. ये टेडियस, टेडियस मतलब काफी ज्यादा पेचीदा होता है और टाइम कंज्यूमिंग होता है, and stocks of the chemical used in treatment must be made available at all time, ठीक है ना। जितनी मात्रा में हम उसे करना चाहते हैं उतना मात्रा में होना चाहिए तभी कर पाएँगे। ये नहीं कि दो दो गोलियों को हम लोग केमिकली डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। For example, for disposal of small quantity of anti neoplastic drugs this method may be practical, ठीक है, ऐसा कर सकते हैं एंटी नियोप्लास्टिक के साथ। However for large quantities, for example more than 50 KG of antineoplastic, chemical decomposition is not practical. 50 KG तक तो ठीक है, 50 केजी के ऊपर हम ये तरीका नहीं अपना सकते। As even small consignment need to be treated through repeated application of this method, ठीक है ना। तो कह रहा है अगर थोड़ा सा भी है ना तो इसमें कई बार ट्रीट करना पड़ता है, ठीक है ना। एज इवन स्मॉल कंसाइनमेंट, छोटा छोटा सा भी कंसाइनमेंट जो है need to be treated through repeated application, बार बार उसे एप्लीकेशन मतलब बार बार प्रोसेस से गुजरना पड़ता है तब कहीं जाकर के वो केमिकली डिकम्पोज होता है। तो एक लंबी प्रोसेस होती है, बहुत छोटी क्वांटिटी को भी नहीं करेंगे, बहुत बड़ी मात्रा हो तो भी नहीं कर पाते हैं, एक ठीक ठाक क्वांटिटी होती है तभी हम उसको इस मेथड से प्रॉपर करते हैं। बात समझ में आ गई, क्लियर है। अब ये 9 तरीके हैं बेटा, ठीक है ना। 9 तरीकों में तुम्हें बस पढ़ लेना है। वो जो बीच में 2-3 थे, इनकैप्सुलेशन वाले थे, इनर्टाइजेशन वाले थे, ठीक है ना, केमिकल डिकम्पोजिशन वाला हो गया।
अब जैसे अगली हेडिंग है हमारे पास, नारकोटिक ड्रग्स को कैसे डिस्पोज करोगे, तो वेस्ट इनकैप्सुलेशन, वेस्ट इनर्टाइजेशन और इंसिनरेशन, तीन तरीके। साइटोटॉक्सिक ड्रग्स को कैसे करोगे, या तो सप्लायर को रिटर्न कर दोगे, या इंसिनरेटर एट हाई टेम्परेचर जो 2000 वाला हो जाएगा यहाँ पर, या वेस्ट इनकैप्सुलेशन, उसके अलावा कोई तरीका फॉलो नहीं करोगे। अब कह रहा है following method should not be used, ये तरीके तो यूज होने ही नहीं चाहिए। डायरेक्टली टू लैंडफिल किसके लिए, साइटोटॉक्सिक के लिए, ये तरीके बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करोगे। Dispose to sewage and waterways and incineration at low temperature, तो ये तरीके जो हैं साइटोटॉक्सिक ड्रग में तो बिल्कुल इस्तेमाल ना करें, ये तीन तरीके तो सही हैं। तो ये तरीके मैंने अंदर एक्सप्लेन कर दिए हैं, ठीक है ना। तो कोई तरीका आता है कि साइटोटॉक्सिक ड्रग के डिस्पोजल के कोई दो तरीके एक्सप्लेन करो, तो कर सकते हो बड़े आराम से यहाँ से उठा करके अंदर से, ठीक है ना। तो सारे तरीके मैंने एक्सप्लेन कर दिए हैं, ठीक है। तो जो बोलेगा, चाहे इसका आ जाए चाहे इसका आ जाए, कोई भी दो तरीके याद कर लोगे, वही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वही डायरेक्ट पूछेगा एग्जाम में कि भाई बताओ नारकोटिक ड्रग्स को डिस्पोजल कैसे किया जाता है या साइटोटॉक्सिक ड्रग को डिस्पोजल कैसे किया जाता है। तो डिस्पोजल का तरीका करना, ठीक है ना, मेरे ख्याल से कोई बिल्कुल भी टफ नहीं था, बड़ा आसान था, चीजें हमको सब ये पता थी बातें, बस थोड़ी सी हमें लैंग्वेज को पकड़ना था कि अच्छा इसमें ये लैंग्वेज लिखी जाएगी, भस्म करना, दफनाना, सीमेंटेड कर देना, अरे ये तो बच्चों का खेल है, ठीक है, ये तो कोई भी कर सकता है। केवल हमें लैंग्वेज समझनी थी कि अच्छा ये सब चीजें इसके अंदर आती हैं, दिमाग में सेट हो गई, अब बस खत्म, उसे एक बार लिख के देख लो, पर्याप्त है, क्लियर है। और ठीक है, ये मेरा नंबर है जहां पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम आती है, ठीक है। जितने भी नोट्स हैं, इस लेक्चर का भी नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ये अपना ऐप है, ये ऐप का प्राइस है, ठीक है ना। और रिवीजन करते रहना है। All the best.